तो जनाब जावास्क्रिप्ट कंप्लीट कोर्स में आज डे नंबर थर्टी और जनाब आज के दिन हम लोग जावास्क्रिप्ट में for each function, map function and filter function के बारे में समझने वाले हैं। ये सारे फंक्शन ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, एक एक फंक्शन बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर देने वाला हूँ। चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। तो जनाब हम लोग आज के कंप्यूटर के स्क्रीन पे आज हम लोग जावास्क्रिप्ट में समझेंगे ForEach function. ठीक है, अभी एरे जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हम लोग को पता ये चला कि एरे के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, और इसीलिए मैं इस कोर्स में देखो ध्यान से देखोगे तो सारे कोर्स की जितनी भी वीडियोस हैं बिल्कुल स्ट्रक्चर वाइज रखता हूं। आपको पता चलेगा डे वन में क्या पढ़ाया गया, डे टू में क्या पढ़ाया गया, डे थ्री में क्या पढ़ाया गया। आज जैसे आप जान रहे हो कि ये वीडियो है डे नंबर थर्टी, ठीक है, तो हम लोग इसके पहले इतना तो कंफर्म है कि एरे पढ़ चुके हैं, स्ट्रिंग्स पढ़ चुके हैं, ऑब्जेक्ट्स पढ़ चुके हैं, तो इनका यूज अगर आज की वीडियो में होता है तो आपको इनकी नॉलेज होगी। इसीलिए हर चीज को वन बाई वन हम लोग चल रहे हैं। तो ForEach function क्या होता है, चाहे आपका एरे हो या ऑब्जेक्ट्स हो, ऐसी कोई भी चीज जिसके अंदर काफी सारे एलिमेंट्स होते हैं उन पर हम लोग ForEach function लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं, देखो ForEach function करता क्या है उसको तो बात करेंगे, पर पहले ये समझो सिंटेक्स क्या है। अगर ForEach function लिखना है तो कैसे लिखेंगे। आपको सबसे पहले उस एरे का नाम लिखना है। मान लो उस एरे का नाम ए आर आर है, वो लिख दिया, डॉट लगाना है, फिर आपको लिखना है ForEach. ठीक है, फॉर का एफ स्मॉल रहेगा, ईच का ई कैपिटल रहेगा, क्योंकि ये कैमल केस को फॉलो करता है। कैमल केस का मतलब होता है फर्स्ट लेटर स्मॉल और सेकंड जो वर्ड होगा उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल। ठीक है, फिर आपने पैरेंथेसिस ब्रैकेट बनाया इस तरीके से यहाँ यहाँ। अब इसके बीच में क्या लिखा जाता है सर वो समझिए। इसके बीच में आप वो फंक्शन लिखेंगे जो आप पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए बार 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 एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं। वो कोई फंक्शन भी हो सकता है, वो किसी भी प्रॉपर्टी का नेम भी हो सकता है, या फिर आप कोई और चीज इसके अंदर डालना चाहते हैं, खासकर तो फंक्शन ही यूज किए जाते हैं। ठीक है, मान लो आपने यहाँ पे कोई फंक्शन लिखा जो सिर्फ क्या करता है, प्रिंट कराने का काम करता है कोई भी चीज। ठीक है, अब क्या है सर, यहाँ पे मान लो आपने फंक्शन लिख दिया जो पर्टिकुलर एलिमेंट को प्रिंट कराता है, तो एक एरे के अंदर हो सकता है पांच हो, पांच एलिमेंट हो, मान लो हो गया टू फोर फाइव सेवन और नाइन। ठीक है, ये पांच एलिमेंट है। तो ये जो फंक्शन होगा जो इसके बीच में लिखा गया है, इस फंक्शन को बोलते हैं कॉल बैक फंक्शन। अगर कोई कभी भी बोलता है कॉल बैक फंक्शन क्या होता है, तो आप बता सकते हो ऐसा फंक्शन जो हम लोग किसी दूसरे फंक्शन के अंदर एज अ आर्ग्यूमेंट डालते हैं, क्योंकि यहां पर क्या है, एज अ आर्ग्यूमेंट हम लोग कोई फंक्शन डाल रहे हैं और वो फंक्शन हर एलिमेंट के लिए बारी बारी से चलेगा। पहले टू के लिए चलेगा, फिर फोर के लिए चलेगा, फिर फाइव के लिए, फिर सेवन के लिए, फिर नाइन के लिए। और ये क्यों हो पा रहा है, ये ForEach function की मदद से हो पा रहा है। ForEach function आपका इनबिल्ट फंक्शन है जो कि जावास्क्रिप्ट द्वारा बना बनाया हम लोग को मिलता है। हम लोग बस इसको एक एरे के साथ यूज करते हैं या फिर किसी ऑब्जेक्ट के साथ यूज करते हैं। वो करता क्या है, उस एरे के प्रत्येक एलिमेंट के लिए ये यहाँ पे जो आप फंक्शन देते हो उसको बारी बारी से चलाता है। वही मैंने यहाँ पे लिख भी रखा है, ForEach function एरे के प्रत्येक एलिमेंट के लिए कॉल बैक फंक्शन को बार बार एग्जीक्यूट करता है। कॉल बैक फंक्शन वो है जो आपने यहाँ पर इस यहाँ पर बीचों बीच में लिख रखा है। ठीक है, इस फंक्शन को एरे के प्रत्येक एलिमेंट के लिए जितने भी एलिमेंट होंगे उनके लिए बारी बारी से करेगा, चलाएगा। अब वो डिपेंड ये करता है कि आपने यहाँ पे फंक्शन कौन सा लिखा है। यहाँ पे हो सकता है आपने किसी चीज को प्रिंट कराने का सिंपल फंक्शन लिखा हो, किसी चीज को ऐड करने का हो सकता है लिखा हो, तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आप यहाँ पर क्या लॉजिक डाल रहे हैं। पर एरे के साथ जब भी आप ForEach यूज करते हो तो बस उसका इतना काम ये होता है कि यहाँ पर जो आप फंक्शन दे रहे हो उसको एज अ आर्ग्यूमेंट वो बार बार एग्जीक्यूट करेगा। आइए इसको हम लोग कोड के बेस में समझते हैं, ठीक है, तब ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। करना कुछ नहीं है, एक एरे बनाते हैं सिंपल सा, और इस एरे के अंदर मान लो कुछ एलिमेंट्स हम लोग डाल देते हैं। मान लो एक डाल दिया four comma two comma five comma nine comma seven, ठीक है, ये हम लोगों ने पांच एलिमेंट डाल दिए, ये एक एरे बन गया है, सभी को क्लियर है। अब हम लोग आते हैं नीचे, हम लोग को क्या करना है, प्रिंट नाम से वेरिएबल बना लेने हैं। वेरिएबल बनाने के बाद में एक फंक्शन बना लो इसके अंदर। देखो मैंने क्या कर रहा हूं कि यहाँ पे फंक्शन एक्सप्रेशन का यूज कर रहा हूं, आप चाहे तो ForEach के अंदर डायरेक्ट भी फंक्शन डाल सकते हैं, वो भी मैं अभी दिखा दूंगा। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, एक फंक्शन बनाऊंगा जिसको एक वेरिएबल के अंदर ले रहा हूँ, इसको बोलते हैं फंक्शन एक्सप्रेशन। इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। इसके अंदर एक पैरामीटर लेंगे ईएल, ईएल के अंदर क्या होगा, एरे का प्रत्येक element one by one EL के अंदर आ जाएगा और ईएल की मदद से ही हम लोग उसको यूज करेंगे। मान लो उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, कंसोल डॉट लॉग कराते हैं प्रत्येक एलिमेंट को। ओके, अब हम लोग यहाँ पे समझेंगे ये चल कैसे रहा है। सबसे पहले एरे का नाम लिखो जो कि ए आर आर है, फिर ForEach function लिखो, वो लिख दिया, पैरेंथेसिस ब्रैकेट बना दिया। यहाँ तक समझ में आया कि एरे का नाम जो है वो लिख दिया, ForEach function जो कि इनबिल्ट फंक्शन है उसको लिख दिया। अब इसके बीच में क्या कर सकते हो, ये जो फंक्शन आप यहाँ पे लिख रहे हो उसको डायरेक्ट भी यहाँ पे लिख सकते हो, पर हम लोग डायरेक्ट ना लिख के इसको एक वेरिएबल के थ्रू लिखेंगे, जिससे हम लोग को क्या होगा, थोड़ा सा शॉर्ट में कॉम्पैक्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग प्रिंट डाल देंगे इस तरीके से। तो अब क्या हो रहा है कि इसके अंदर ये फंक्शन डायरेक्ट जा रहा है, क्योंकि आपने ये फंक्शन लिखा है प्रिंट वेरिएबल के अंदर, तो ये फंक्शन अब क्या कहलाएगा, फंक्शन एक्सप्रेशन, ठीक है। जब आप किसी वेरिएबल के अंदर कोई फंक्शन लिखते हो तो फंक्शन एक्सप्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है। और प्रिंट को हम लोग क्या कर रहे हैं, इसके अंदर डाल दे रहे हैं ForEach के अंदर, ठीक है। अब क्या होगा, जब ये फंक्शन ForEach के अंदर है तो ForEach करेगा क्या, एक एक एलिमेंट को उठाएगा। ये एक तरीके से आप समझ सकते हो लूप की तरीके ही वर्क करता है। सबसे पहले ये जाएगा, ये चार को उठाएगा, चार को उठाकर क्या करेगा, ये प्रिंट के अंदर भेजेगा। तो प्रिंट के अंदर कौन सा फंक्शन है, ये वाला। अब इस फंक्शन के अंदर जो ये ईएल आपने डाल रखा है ये पैरामीटर है, पैरामीटर वेरिएबल। इसके अंदर क्या होगा, ये चार उठकर आ जाएगा इसके अंदर ईएल के अंदर। अब चूंकि ईएल के अंदर चार है और आप कंसोल डॉट लॉग ईएल करा रहे हो तो यहाँ पर फोर होगा, फोर प्रिंट हो जाएगा। फिर ये दोबारा से फंक्शन चलेगा, ये क्या करेगा, टू को उठाएगा, टू को उठाने के बाद में ये इस फंक्शन के अंदर भेजेगा और ईएल को रिसीव होगा टू।
अब EL की वैल्यू टू है तो कंसोल डॉट लॉग में फिर EL आप प्रिंट करा रहे हो तो टू प्रिंट हो जाएगा। फिर ऐसे फाइव आएगा EL के अंदर, फाइव प्रिंट हो जाएगा। फिर नाइन आएगा EL के अंदर, नाइन प्रिंट हो जाएगा। सेवन आएगा, सेवन प्रिंट हो जाएगा। तो ये जो आ रहा है एरे के अंदर से एक एक एलिमेंट उठ उठ कर आ रहा है, ये कौन कर रहा है? ये कर रहा है ForEach function, ठीक है। तो ForEach का काम इतना ही होता है कि कोई भी एरे या कोई भी ऑब्जेक्ट देते हो उसके अंदर से एक एक एलिमेंट उठाकर किसी फंक्शन के अंदर भेज देता है। अब इसी चीज को हम लोग यहाँ पर इंस्पेक्ट करके कंसोल विंडो में देखते हैं। ये हम लोग ने ब्राउजर पे खोल लिया, इंस्पेक्ट करेंगे, कंसोल विंडो पे आते हैं और इसको दोबारा से रन करते हैं। ये देखिए एक एक एलिमेंट आता गया, एक एक एलिमेंट प्रिंट होता गया, four two five nine five nine seven, okay. अब इसी चीज को हम लोग फंक्शन एक्सप्रेशन की मदद से कर रहे थे यहाँ पर। अब फंक्शन एक्सप्रेशन की मदद से करने के बजाय हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर ये फंक्शन लिख सकते हैं, मतलब आप फंक्शन की डेफिनेशन डायरेक्ट भी लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले, फंक्शन कीवर्ड लिखा, EL डाल दिया इसके अंदर। EL डालने के बाद अब इसके अंदर क्या कोड एग्जीक्यूट होना है वो कर्ली ब्रैकेट में इस तरीके लिख देंगे। इसमें हम लोग मान लो लिख देते हैं कंसोल डॉट लॉग और इसमें हम लोग EL को प्रिंट करा देते हैं, ओके। कंसोल डॉट लॉग में हम लोग EL को प्रिंट करा देते हैं। अब देखिए सेम चीज चलेगी, ओके। कैंसिल करते हैं, ये ऐसे खुला हुआ है। और यहाँ पे एक सेकंड ये देख लेते हैं कि A R R for each function में हम लोगों ने फंक्शन कीवर्ड डाला है, ठीक है। EL में हम लोग वैल्यू को रिसीव कर रहे हैं। कर्ली ब्रैकेट में कंसोल डॉट लॉग में हम लोग क्या करते हैं, EL की वैल्यू ले लेते हैं और EL को प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ये प्रिंट हो चुका है four two five nine seven. आप रिफ्रेश करके भी देख सकते हैं, मैंने इसको रिफ्रेश किया, देखिए रिफ्रेश करने के बाद भी वही चीजें प्रिंट हो रही हैं। अब एक काम ये भी हो सकता है कि आपको मैंने एरो फंक्शन सिखाए थे। एरो फंक्शन क्या होते हैं, बहुत ही कॉम्पैक्ट फंक्शन होते हैं, मतलब उसमें फंक्शन कीवर्ड लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो, तो उसका भी यूज कर सकते हैं। उसका यूज करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले क्या करो, ये फंक्शन कीवर्ड है इसको हटा दो, ठीक है, इसकी कोई जरूरत नहीं होती है, ये हटा दिया। अब एरो फंक्शन की अपने आप में पहचान ये होती है कि ये पैरेंथेसिस के बाद में इक्वल का निशान और ये एरो का निशान लगेगा। अब ये क्या बन गया सर, ये एक एरो फंक्शन बन चुका है। ये अपने आप में कॉम्पैक्ट होता है बहुत ज्यादा। आप चाहें तो ये कर्ली ब्रैकेट ना लगाकर आप पैरेंथेसिस भी लगा देंगे तब भी चलेगा, पर क्या जरूरत है, ऐसे ही हो जाएगा। देखो ठीक है, तो इतना समझ में आया कि आप ForEach के अंदर चाहे नॉर्मल फंक्शन डालें, चाहे फंक्शन एक्सप्रेशन डालें या एरो फंक्शन डालें, ये तीनों के साथ वर्क करेगा। अब बात ये करते हैं कि हमको ऑब्जेक्ट के साथ इसको यूज करना भैया सिखाइए, ठीक है। एक एरे ही बनाओ, एरे के अंदर अब चूंकि हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे, एक एरे बनाया, अब इसके अंदर तीन ऑब्जेक्ट बनेंगे। तो एक ऑब्जेक्ट के लिए कर्ली ब्रैकेट ओपन कर लिया, दूसरे ऑब्जेक्ट के लिए कर लिया एंड तीसरे के लिए कर लिया, तीन हो गए। अब इसके अंदर वन बाय वन प्रॉपर्टी डालो। पहले ऑब्जेक्ट के अंदर मैं डालूंगा, मान लो नेम, नेम के अंदर मैंने डाल दिया राहुल, ठीक है, और प्रॉपर्टी क्लास में कॉमा लगता है, दूसरी प्रॉपर्टी डालेंगे एज, एज मान लो इनकी कर देते हैं ट्वेंटी फाइव, ओके। अब दूसरी प्रॉपर्टी पे आते हैं, दूसरी प्रॉपर्टी को ओपन करते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी में भी सेम चीजें हम रखेंगे। मान लो नेम रखते हैं, नेम में मैंने डाल दिया शुभम। अब जब भी कोई आप स्ट्रिंग लिखते हो डबल कोटेशन मार्क में आपको लिखना होता है, ये हमेशा ध्यान रखिए, आपको डायरेक्ट नहीं लिख देना है। शुभम कॉमा लगाया, मान लो इनकी एज मान लो 21 रख देते हैं, ठीक है। अब ये चूंकि लास्ट प्रॉपर्टी इसमें हमको क्या करना, कॉमा लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब दूसरी जो ऑब्जेक्ट है ये अपने आप में ही अलग ऑब्जेक्ट है। इसको ओपन किया, इसको ओपन करने के बाद में हम लोगों ने कहा नेम, नेम में मान लो यहाँ पे मैं रख देता हूँ शिवम। ओके, शिवम रखने के बाद मैंने कॉमा लगाया, एज, एज में मैं क्या करता हूँ, इसमें मान लो 20 रख देता हूँ। ओके, इस तरीके से तीन ऑब्जेक्ट हमारे बने हैं। ये एक पहला ऑब्जेक्ट बना जिसके अंदर दो प्रॉपर्टी है, ये एक दूसरा ऑब्जेक्ट बना जिसके अंदर दो प्रॉपर्टी है, और ये एक तीसरा ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक बना जाके, ठीक है। ये किसके अंदर बना है, एक एरे के अंदर बना है। ओके, अब तीन ऑब्जेक्ट है, इनको क्या करेंगे आप वन बाई वन क्या करते हो, ForEach के थ्रू लेते हो, प्रिंट कराते हो। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले एरे का नाम लिखा A R R, for each function लगाया, पैरेंथेसिस ब्रैकेट लगाया। अब ध्यान ये दीजिए कि देखिए इसके अंदर दो प्रॉपर्टीज है सभी के अंदर, एक नेम एक एज। मुझे नेम नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ एज चाहिए, ठीक है। और ये ऑब्जेक्ट मान लो टीचर नाम का ऑब्जेक्ट है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक फंक्शन बनाएंगे, नॉर्मल एरो फंक्शन बना लेते हैं। एरो फंक्शन के अंदर एक हम लोग क्या करते हैं, पैरामीटर ले लेते हैं टीचर के नाम से, और इस तरीके से हम लोग इसको ओपन करते हैं, कर्ली ब्रैकेट, यहाँ कंसोल डॉट लॉग करेंगे, कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, टीचर डॉट एज कर देंगे। अब जिसने जिसने ऑब्जेक्ट पढ़ रखा होगा उसको ये चीज समझ में आई होगी, नहीं समझ में आई मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए ये आपके अंदर तीन ऑब्जेक्ट हैं। ओके, जब ForEach क्या करेगा, इसके अंदर अपना फंक्शन चलाएगा तो क्या करेगा, सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट को उठाएगा, इस वाले ऑब्जेक्ट को उठाया इसने, उस ऑब्जेक्ट को किसके अंदर भेज रहा है, टीचर के अंदर, ठीक है। तो अब क्या हो गया, टीचर नाम का एक ऑब्जेक्ट बन गया। टीचर के अंदर कोई ऑब्जेक्ट है तो आप किसी ऑब्जेक्ट के अंदर कोई अगर पर्टिकुलर एक प्रॉपर्टी एक्सेस करना चाहते हो तो उसका सिंटेक्स क्या होता है, सबसे पहले आप उस ऑब्जेक्ट का नाम लिखो जो कि टीचर है, फिर डॉट लगाकर उस प्रॉपर्टी का नाम लिखो जो आप एक्सेस करना चाहते हो। तो हम एज को एक्सेस करना चाहते हैं, तो पहले ऑब्जेक्ट आया ये वाला, इसके अंदर से ये प्रॉपर्टी निकल के आएगी ये वाली, ठीक है। फिर दोबारा ForEach क्या करेगा, ये वाला ऑब्जेक्ट भेजेगा किसके अंदर, टीचर के अंदर, ठीक है। तो फिर हमने टीचर नाम का ऑब्जेक्ट लिखा और एज नाम की प्रॉपर्टी लिखी, तो ये वाली एज आ जाएगी। फिर तीसरे में ये वाला ऑब्जेक्ट जाएगा, ये वाले ऑब्जेक्ट के अंदर जब टीचर के अंदर आ गया, फिर डॉट एज किया तो ये वाली प्रॉपर्टी निकल के आ जाएगी। आइए मैं आपको दिखाता हूँ इस चीज को। ये देखिए 25, 21 और 20, इस तरीके से आपने क्या किया, तीनों की एज निकाल ली। सेम चीज है, आप चाहें तो यहाँ पे एज की बजाय आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर अगर नेम डाल दोगे तो नेम भी निकल आएगा। ओके, ये लीजिए नेम भी आ गया। आप चाहेंगे तो यहाँ पर और भी चीजें कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप, इसमें क्या कर सकते हैं, नेम और एज दोनों एक साथ निकाल सकते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट फंक्शन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट फंक्शन है सर हमारा map function. Map function 90% same होता है ForEach function की तरीके।
जैसे ForEach function है वैसे ही मेन map फंक्शन है, हल्का सा डिफरेंस होता है, उसको Cover करते हैं। देखिए सिंटैक्स वाइज भी सेम है, इसमें थोड़ा सा बस फर्क होगा कि क्या चीज है वो मैं आपको दिखाता हूँ। Map फंक्शन एरे के प्रत्येक एलिमेंट के लिए कॉलबैक फंक्शन को बार बार एग्जीक्यूट करता है। ये डिफिनेशन तो आप पीछे पढ़ ही चुके हैं। ये क्या है, ForEach function की तरीके डिफिनेशन है, बस फर्क इसमें इतना है। उसके बाद उससे जो भी वैल्यू रिटर्न होती है, ठीक है, हर फंक्शन अपनी कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न करता है। तो अगर कोई वैल्यू रिटर्न हो रही है तो उसको क्या करता है, ये एक न्यू एरे के अंदर बदल देता है। मतलब उस वैल्यू को कलेक्ट करेगा, रिटर्न करने वाली वैल्यू को लेगा और उसमें क्या करेगा, न्यू एरे को बना देगा। और ये जो नया एरे होगा ये पुराने एरे के साइज के बराबर होगा, मतलब इस न्यू एरे का साइज और ओल्ड एरे के साइज का बिल्कुल इक्वल होगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, ये हम लोग ने एक नया वेरिएबल बनाया न्यू एरे, और ये पुराना एरे हो गया, ठीक है, ये डॉट Map फंक्शन हो गया। और यहाँ पर आप कॉलबैक फंक्शन लिखोगे जो आप एग्जीक्यूट करना चाहते हो हर एलिमेंट के लिए। अब जब ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा और आप यहाँ से कोई वैल्यू रिटर्न करते हो, ठीक है, वो वैल्यू रिटर्न की वही इस न्यू एरे के अंदर आती जाएगी, स्टोर होती जाएगी। फिर यहाँ से कोई वैल्यू रिटर्न होगी, यहाँ स्टोर हो जाएगी, फिर रिटर्न होगी, यहाँ स्टोर हो जाएगी। तो ये अपने आप में एक नया एरे बन जाएगा। आइए इसको भी दिखाते हैं करके, कुछ कठिन इसमें है नहीं, सेम ForEach की तरीके थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। क्या करते हैं, सबसे पहले मैं कंट्रोल ए से बिल्कुल क्लियर कर देता हूं, या फिर एक काम करते हैं, ऊपर वाली चीज का भी यूज होगा, इसको सिर्फ कमेंट कर देते हैं, नीचे वाली को क्लियर करते हैं, ठीक है। अब देखिए करना क्या है हम लोगों को, सबसे पहले एक नम नाम का मान लीजिए यहाँ पे हम लोग एरे बना लेते हैं, ठीक है। मान लो five comma nine comma seven comma six, ये चार एलिमेंट हम लोग ने ले लिए। आप कितने भी ले सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। फिर एक देखिए मैं नया वेरिएबल बनाऊंगा डबल नाम से। अब चूंकि अभी वेरिएबल है ये एरे में कन्वर्ट हो जाएगा, इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, नम जो पुराना एरे है वो लिखेंगे, डॉट Map फंक्शन लगाएंगे। Map फंक्शन लगाने के बाद पैरेंथेसिस ओपन करेंगे। अब लॉजिक ये कहता है कि इस पैरेंथेसिस ब्रैकेट में आप क्या लिखना चाहते हो वो आप पे डिपेंड करता है। मान लो मैं एक एरो फंक्शन लिखूंगा सिंपल सा, जिसमें मैं एलिमेंट लूंगा, ईएल इसलिए ले रहे हैं कि इससे जो भी एलिमेंट निकल निकल के आएगा वो इसके अंदर स्टोर होगा, ठीक है, ये इसलिए लिया जाता है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट ओपन करेंगे। कर्ली ब्रैकेट ओपन करने के बाद में यहाँ पे हम लोग सिंपल सा ये लॉजिक लिखते हैं कि जो भी वैल्यू आए किसके अंदर, ईएल के अंदर, उसका क्या करो, गुणा कर दो दो से। दो से गुणा करने वाला क्या होता है, डबल कर दो उस वैल्यू को, ठीक है। तो हम लोग रिटर्न कीवर्ड लिखते हैं, आप चाहे तो ना भी लिखे, क्योंकि जब आप एक ही लाइन का रिटर्न लिखते हैं, मतलब एक ही लाइन में आप रिटर्न कर रहे हो कोई चीज को, तो आप रिटर्न कीवर्ड अगर नहीं भी लिखोगे किसके लिए, एरो फंक्शन के लिए, तब भी चल जाएगा। ये मैंने एरो फंक्शन वाली वीडियो में समझाया था, बट मेरे हिसाब से आपको लिख देना चाहिए जिससे आपको थोड़ा क्लियर रहे, ठीक है। बाकी एरो फंक्शन कहता है अगर एक लाइन में आप कोई चीज रिटर्न कर रहे हो तो आप कीवर्ड नहीं भी लिखोगे तब भी हम समझ जाएंगे। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ईएल के अंदर जो भी वैल्यू आएगी उसको मल्टीप्लाई बाई टू कर देंगे। तो ईएल के अंदर मान लो यहाँ पे map फंक्शन क्या करेगा, सबसे पहले एरे के अंदर से फाइव उठाएगा, ईएल के अंदर डाल देगा। अब यहाँ पर हम लोग आएंगे, ईएल के अंदर फाइव है, फाइव इंटू टू होगा, कितना हो जाएगा टेन, तो रिटर्न क्या होगा टेन हो जाएगा। तो टेन रिटर्न होकर कहाँ जा रहा है, वो इस डबल के अंदर आ जाएगा, ठीक है। फिर map फंक्शन क्या करेगा, नाइन को उठाएगा, ईएल के अंदर डाल देगा। ईएल के अंदर नाइन है, अब ईएल के अंदर नाइन है तो नाइन इंटू टू हो जाएगा एटीन, अठारह, ओके। अठारह किसके अंदर आ रहा है, डबल के अंदर। पहले यहाँ पे टेन आया था, फिर एटीन आया, फिर सेवन आएगा किसके अंदर, ईएल के अंदर। सेवन इंटू टू सात दूना चौदह, ठीक है, फोर्टीन, फोर्टीन रिटर्न होकर किसके अंदर जाएगा, इसके अंदर चला जाएगा। फिर सिक्स आएगा ईएल के अंदर, ईएल के अंदर सिक्स है तो मल्टीप्लाई बाई टू होगा तो आपका ट्वेल्व हो जाएगा, बारह, ओके। रिटर्न होने के बाद इसके अंदर आ जाएगा। तो जो वैल्यू रिटर्न हो रही है वो इस न्यू वेरिएबल के अंदर हो रही है, तो ये अपने आप में ही एक एरे बन जाएगा, ये न्यू एरे बन जाएगा, ठीक है। तो आइए हम लोग इसको यहाँ पे देखते हैं। जब ये मान लो सारी वैल्यू रिटर्न हो चुकी होंगी तो हम लोग डबल को एक्सेस करते हैं। ये देखिए टेन आया था पहले, टेन कैसे आया आप देखिए, फाइव इंटू टू होगा तो टेन होगा, ओके, नाइन इंटू टू होगा तो एटीन होगा, एटीन आ गया। फिर आपको सेवन इंटू टू हो रहा है तो फोर्टीन होगा, फोर्टीन आ गया, एंड सिक्स इंटू टू होगा तो ट्वेल्व हो गया, आ गया, ठीक है। तो ये कर क्या रहा है कि सिंपल काम ForEach के तरीके कि एक एक एलिमेंट को उठाओ और यहाँ जो भी फंक्शन लिखा है उसको उसके लिए चलाओ, चला रहा है। बस फर्क इतना है कि इसमें जो भी वैल्यू रिटर्न में आ रही है वो इसके अंदर डालता जा रहा है, इससे एक न्यू एरे बनता जा रहा है, ठीक है। ये क्लियर यहाँ तक। अभी हम लोग चाहें कि अगर हमको कोई स्क्वायर फंक्शन बनाना है, ठीक है, तो हम लोग स्क्वायर के लिए भी बना सकते हैं। जहां डबल लिखा है वहां पे हम लोग पहले तो इसका नाम बदल के स्क्वायर कर देते हैं। आप नहीं भी करते कोई प्रॉब्लम ना होती, पर आपको देखने में भी तो समझ में आना चाहिए कि है क्या चीज। अब यहाँ पे आप जब ई एल इंटू टू कराते हो तो वैल्यू डबल हो जाती है, पर मैं ई एल इंटू ई एल कराऊंगा, मतलब जो भी ई एल की वैल्यू है वो अपने आप से ही गुणा करेगी। मान लो ई एल के अंदर टू है तो टू टू जा फोर, जो कि दो का स्क्वायर होता है चार। फिर अगर यहाँ पे चार है तो चार चौक सोलह, वो अपने आप में ही डबल होती चली जाएगी, डबल नहीं अपने आप में ही स्क्वायर होती चली जाएगी, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्क्वायर को एक्सेस करते हैं। ये देखिए स्क्वायर, अब यहाँ पे पचम पच्चीस, पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, नौ का स्क्वायर होता है एट्टी वन, ठीक है, और उसके बाद में सेवन का स्क्वायर हो गया फोर्टी नाइन, और आपका यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर होता है छछरंग छत्तीस, Hindi में हम लोग बोलते हैं छत्तीस, ठीक है, तो छत्तीस हो गया, ओके। अब हम लोग जैसे आप कोई कोई सोचता होगा नया बच्चा है, इतना वीडियो देखने के बाद भी उसको नहीं समझ आया कि सर ये कंसोल के अंदर आप वेरिएबल क्यों प्रिंट करा रहे हो, तो यार करने को आप यहाँ से भी करा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप console dot log S Q R कर सकते हैं हम लोग। सिर्फ इसलिए हम लोग कंसोल का यूज करते हैं कि आपको तुरंत का तुरंत रिजल्ट दिख जाए, टाइम ज्यादा हम लोग वेस्ट ना करें। देखो हो गया, इस तरीके भी आप कर सकते हो, कोई भी वेरिएबल को यहाँ पे भी करा सकते हो। उसके अंदर कंसोल के अंदर आपको कंसोल डॉट लॉग लिखने की जरूरत नहीं होती, उसमें सिर्फ आप डायरेक्ट भी वेरिएबल का नाम डालोगे तो वैल्यू आ जाती है, इसलिए उसका यूज हो रहा है। अब एक चीज यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, थोड़ी देर के लिए मान लो मैं स्क्वायर वाले को हटा देता हूँ, ठीक है। अगर आप कोई वैल्यू रिटर्न भी नहीं करते हो, मान लो मैंने वैल्यू कोई रिटर्न नहीं की, तो क्वेश्चन उठता है कि इसके अंदर क्या आया होगा। जब आप कोई वैल्यू रिटर्न ही नहीं कर रहे हो तो इसके अंदर आएगा क्या? तो यहाँ पर आप देखो, मैं जैसे ही एक्सेस करता हूं डबल, तो इसके अंदर देखो चार एरे का, चार एलिमेंट का एक एरे बना है। देखो साइज भी दिखा रहा है फोर, बट यहाँ पर अनडिफाइंड वैल्यू आई है, क्योंकि आपने कोई रिटर्न नहीं किया तो वैल्यू अनडिफाइंड आई है। अब एक लाइन आप यहाँ पढ़ सकते हो कि न्यू एरे का साइज पुराने एरे के साइज के बराबर होता है। पुराने एरे का साइज क्या है, चार एलिमेंट का है, तो न्यू एरे का साइज भी देखिए चार एलिमेंट का ही होगा, एक दो तीन चार, भले आप वैल्यू डालें या ना डालें, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब एक चीज और, इसको ऑब्जेक्ट के साथ थोड़ा सा करके देखते हैं, इसीलिए मैंने इसको कमेंट कर दिया था, आप कर देते हैं कमेंट आउट, ओके। इसको यहाँ पे यूज करते हैं। तो यूज करने के लिए हम लोग सिंपल सा क्या करेंगे, एक लेट करके न्यू एरे नाम से वेरिएबल बनाते हैं, पुराने एरे का map फंक्शन लगाते हैं और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक एरो फंक्शन डालेंगे। ईएल क्यों डाल रहे हैं, जिससे हम लोग जो वैल्यू निकल के आएगी वो रिसीव कर रहे हैं, okay. Curly bracket, curly bracket के बाद रिटर्न, रिटर्न करने के बाद EL dot name, EL dot name कैसे हुआ, EL dot name, EL के मदद से वो ऑब्जेक्ट निकल के आएगा, हाय आना, ऑब्जेक्ट निकल के आएगा। ईएल क्या है, ईएल के अंदर वो ऑब्जेक्ट है और डॉट नेम की मदद से क्या हो रहा है, उसका नेम निकल के आ रहा है राहुल। मान लो पहले ऑब्जेक्ट आया ईएल के अंदर, उसके अंदर डॉट नेम की मदद से उसका नाम निकल के आया। अब उसके नाम में हम लोग क्या करेंगे, कॉन्कैटिनेशन करेंगे। कॉन्कैटिनेशन का मतलब समझते हैं, कोई भी चीज अलग से जोड़ देना। मान लीजिए राहुल के साथ मैं सर को जोड़ रहा हूं, तो अब सभी ऑब्जेक्ट में जितने भी नाम है, राहुल आएगा, राहुल के साथ सर अपने आप जुड़ जाएगा, शुभम आएगा उसके साथ सर अपने आप जुड़ जाएगा, शिवम के साथ भी सर अपने आप जुड़ जाएगा, ओके। इस चीज को करते हैं। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे रिटर्न किया गया जो भी वेरिएबल है उसमें सारा एरे आ गया होगा, उसको मैं यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। ये देखिए तीन चीजों का ऑब्जेक्ट था, देखिए एक ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट, तीन ऑब्जेक्ट, तो तीन का ही एरे बना जाकर, ठीक है। और ध्यान दीजिए तीन से ज्यादा नहीं बना, तो साइज जो पुराना होगा वही नए एरे का भी होगा। पुराने एरे का भी साइज देखिए तीन था, क्योंकि आपने तीन ही ऑब्जेक्ट उसके अंदर डाल रखे थे, तो नए का भी उतना ही बना और सर अपने आप जुड़ गया। तो ये एक लॉजिक था, आप इसकी जगह कोई भी लॉजिक यूज कर सकते हो। मान लो आप यहाँ पे सभी का मार्क्स दे दो, अगर ये टीचर्स की जगह स्टूडेंट है उनके मार्क्स दे दो, मार्क्स से सीजीपीए निकाल दो, एज से भी आप कुछ भी कैलकुलेशन कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे क्या फंक्शन लिख रहे हो। मेन लॉजिक यहाँ पे लिखा गया फंक्शन है जो कि आप कॉल बैक फंक्शन के थ्रू भेज रहे हो, उसमें आपका जो भी करना है वो आप कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आपको मैंने ये दिखाया कि इस तरीके से भी काम हो जाता है ऑब्जेक्ट के अंदर भी, ओके। अब हम लोग आते हैं यहाँ पर, अब हम लोग यूज करना सीखते हैं filter function. filter function का भी सिंटेक्स सेम है map फंक्शन के तरीके, ठीक है।
सिंटैक्स सेम है, उस तरीके से एक नया एरे आप बना लोगे, पुराने एरे के साथ filter function यूज करोगे। यहाँ पर पैरेंथेसिस ब्रैकेट में आपको एक कॉल बैक फंक्शन पास करना होगा, वो कॉल बैक फंक्शन में आप अपने हिसाब से लॉजिक लिख सकते हो। filter function क्या करता है? filter function की हेल्प से हम लोग एरे के एलिमेंट को अपने अकॉर्डिंगली filter कर सकते हैं। मान लो आपके पास बहुत सारे एरे में बहुत सारे एलिमेंट हैं, ठीक है, आप उसको filter करना चाहते हो, उसमें कोई भी filter लगाना चाहते हो, तो filter लगेगा कैसे? कोई ना कोई लॉजिक लगाना पड़ेगा, जाहिर सी बात है। जब लॉजिक लगेगा उसी से फिल्ट्रेशन होगा। तो अब क्या है कि वो लॉजिक ट्रू भी हो सकता है, फॉल्स भी हो सकता है। मान लो आपने कोई लॉजिक लगाया वो ट्रू है हो ही नहीं रहा है, तो क्या होगा इसमें, अगर आपके द्वारा लगाया गया filter, filter मतलब जो आप लॉजिक लगा रहे हो filter करने के लिए, वो ट्रू हो जाता है, तो एक न्यू एरे क्रिएट होगा। मतलब ये न्यू एरे में वो जितने भी आप लॉजिक लगाकर जो भी चीजें filter कर रहे हो इसके अंदर सेव हो जाएंगी आकर, अगर ट्रू होती है कंडीशन तो सेव हो जाएगा, अन्यथा अगर कंडीशन फॉल्स हो जाती है, आपका लॉजिक नहीं लगता है, तो आप क्या कर सकते हो, नया एरे नहीं बनेगा। ठीक है, इस चीज को समझते हैं, बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे। सबको हटाओ, एक सिर्फ लेट ए आर आर नाम से एरे बनाते हैं, इसमें काफी सारे एलिमेंट डाल देते हैं, जैसे one comma three, one comma two, four comma three comma five comma seven comma nine comma eleven, फिर फिफ्टीन डाल देते हैं, थोड़ा बड़ा भी नंबर ले रहे ट्वेंटी डाल देते हैं, ठीक है, थर्टी फाइव डाल देते हैं, थर्टी फाइव के बदले टेन भी डाल देते हैं, फिर एटीन डाल देते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे डाल दिए। अगर हम लोग कहें यहाँ पे तो नाइन्टी सेवन भी डाल देते हैं, चलो ठीक है, ये डाल दिया। अब इतना बड़ा एक नंबर का आपको एरे दे दिया गया और आपसे सिर्फ इतना एक क्वेश्चन किया गया कि इनमें से जितने इवन नंबर हो, ठीक है, वो आपको क्या करने हैं, एक न्यू एरे के अंदर डाल देने हैं। तो या तो एक आप ये काम कर सकते हो कि एक न्यू एरे बनाओ इवन करके इस तरीके से, और या तो आप लूप की मदद से करोगे, जाहिर सी बात है उसमें लूप चलाना होगा, तो लूप का भी अपने आप में बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, आप लूप का यूज कर सकते हो। या फिर बहुत ही कोई बच्चा होगा जिसको लूप का भी कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा, तो वो खुद से छाट छाट के अंदर डालेगा, जैसे थ्री डाल दिया, वन डाल दिया, नाइन डाल दिया, ये सब डालेगा कि भैया ये सॉरी वो तो ऑड नंबर होते हैं, इवन में अगर डालेगा तो टू डाल देगा, फोर, सिक्स ये सब डालेगा, तो ये तो बिल्कुल ही बचपने वाली बात हो जाएगी। या तो वो फॉर लूप का यूज कर लेगा, कोई लूप से भी हो जाएगा काम। पर मुझे कहना है कि आपको filter function का यूज करना है, तो filter function का यूज करना है तो बहुत ही ईजी है, सबसे सरल काम तो filter function के ही अंदर है। इक्वल का निशान लगाया, पुराना एरे लिखा, filter function लिख दिया, ठीक है, filter function के बाद पैरेंथेसिस बना दिया, इतना हो गया। अब इसके अंदर लॉजिक क्या लिखना है वो समझो। सबसे पहले इसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन के थ्रू हम लोग एरो, एरो फंक्शन डाल रहे हैं, मतलब एरो फंक्शन है वो कॉल बैक फंक्शन के तरीके जा रहा है।
अब करली ब्रैकेट में जो आप लॉजिक लिखोगे उसी के आधार पर filter होगा, ठीक है। ये तो एक नॉर्मल आप एरो फंक्शन बना दिए हो, लॉजिक अब यहाँ पे लिखा जाएगा, डिफिनेशन यहाँ पे लिखी जाएगी कि क्या filter करना है। मान लो मैं सिंपल एक लॉजिक लिखता हूँ, आपको बहुत स्टार्टिंग से मैंने पढ़ा रखा है, आपको तो सभी ऑपरेटर भी मैंने पढ़ाए हैं, उन्हीं ऑपरेटर्स का जो हम लोगों ने पांच तरीके के अर्थमेटिक, लॉजिकल और बहुत तरीके के मैंने पढ़ाए थे आपको, यूनरी वगैरह ऑपरेटर जो पढ़ाए थे, उन्हीं ऑपरेटर का यूज करेंगे, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि एक एक एलिमेंट किसके अंदर आ रहा है, ईएल के अंदर आ रहा है। इतना तो मैं बहुत बार बता चुका हूं, आपको पता है कि एक एक एलिमेंट उठ के इसके अंदर आएगा। तो ईएल के अंदर जो भी एलिमेंट आया है उसको क्या कर दो, मॉडुलो, मॉडुलो ऑपरेटर मैंने आपको पढ़ा था, मॉडुलो ऑपरेटर क्या करता है, जिस भी संख्या को मान लो आपने दो से कर दिया तो दो से भाग करने के बाद में मतलब अगर वो संख्या पूरी पूरी कट जाती है तो कटने के बाद क्या आता है, शून्य आ जाएगा। मान लो अगर मैं कहता हूं चार, तो दो का भाग चार से करो तो दो दूनी चार, दो बार में जाएगा और शेषफल क्या आता है, शेषफल जीरो आ जाएगा, ठीक है। शेषफल को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं रिमाइंडर, ठीक है। तो अगर कोई भी ऐसी संख्या है जो कि दो से पूरी तरीके कट जा रही है तो वो क्या कहलाएगी, इवन, ठीक है। ऐसी कोई भी संख्या जो दो से पूरी पूरी कटने के बाद शून्य आ जाता है वो इवन संख्या होती है, अगर शून्य नहीं आ रहा है तो जाहिर सी बात है वो ऑड संख्या होगी, ठीक है। तो हम लोग को बस इतना पता लगाना है, तो इसके लिए हम लोग बहुत सिंपल लॉजिक लिख देंगे कि ईएल के अंदर जो भी वैल्यू आ रही है उसको मॉडुलो टू करा दो। मॉडुलो टू से क्या होगा, उसका रिमाइंडर निकल आएगा, शेषफल निकल आएगा। शेषफल अगर जीरो है तो जाहिर सी बात है वो इवन होगा, और इवन है तो क्या कर दो, उसको रिटर्न कर दो। अब वो वैल्यू जो इवन वैल्यू है वो रिटर्न होकर किसके अंदर जाएगी, इवन के अंदर, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, जैसे दो है तो दो तो सर filter में जब आएगा अंदर ईएल के थ्रू तो दो से दो कट जाएगा, जीरो आ जाएगा, इवन के अंदर चला जाएगा। फिर चार आएगा, चार भी भैया दो से मॉडुलो के थ्रू जीरो आ जाएगा, ये लॉजिक ट्रू हो जाएगा। ये जब लॉजिक ट्रू हो जाएगा तो रिटर्न के अंदर ये चार इसके अंदर चला जाएगा। फिर आएगा तीन, तीन जब ईएल के अंदर आएगा, तीन मॉडुलो टू करोगे तो क्या जीरो आएगा, नहीं आएगा, क्योंकि ये एक ऑड वैल्यू है। तो क्या वो रिटर्न होगी, नहीं होगी, और रिटर्न ही नहीं होगी तो इसके अंदर वो वैल्यू जाएगी भी नहीं। इस तरीके से आपको मैं दिखाता हूं कि सारी इवन वैल्यूज किसके अंदर आ गई है, इवन वेरिएबल के अंदर आ गई है। ये देखिए टू फोर ट्वेंटी टेन एटीन, ये सारी वैल्यू ऐसी थी इनमें जो कि इवन थी। टू फोर टेन एटीन और ट्वेंटी अगर हो तो ठीक है, बाकी ना पंद्रह ना ग्यारह ना सत्रह कुछ भी सत्तानवे, ये आपके कोई भी इवन वैल्यू नहीं है। जो इवन वैल्यू थी वो छटकर filter होकर आ चुकी है जो कि पांच है, ठीक है। इस तरीके से आप filter लगा सकते हो। इसी का एक एग्जांपल और दिखाते हैं। लेट लिखा, लेट लिखने के बाद मान लो हम कहते हैं कि इसमें साइज नाम से एक वेरिएबल बना लिया, एरे डॉट filter लगाया, ठीक है, filter, ओके filter, इस तरीके पैरेंथेसिस लगाया। अब इसमें एक एरो फंक्शन लिखेंगे, कॉल बैक फंक्शन के थ्रू इसको भेज रहे हैं। इसके अंदर ईएल में हम लोग एलिमेंट ले लेंगे जो निकल के आएगा, और लॉजिक क्या लिखेंगे वो समझो। मैं कह रहा हूं जितनी भी वैल्यू क्या है फाइव से बड़ी है, जितनी भी वैल्यू फाइव से बड़ी है वो सब क्या कर दो, रिटर्न कर दो, ठीक है। जितनी भी वैल्यू फाइव से बड़ी है वो क्या कर दो, रिटर्न कर दो। तो मैं रिटर्न कीवर्ड भी लिखना जरूरी समझूंगा। वैसे तो ऐसा है नहीं, अगर आप नहीं भी लिखते हो और आप पैरेंथेसिस बना देते हो तब भी आपका काम हो जाएगा। पैरेंथेसिस बनाने का मतलब क्या है, ये कर्ली ब्रैकेट ओपन किए, इनकी जगह पैरेंथेसिस ब्रैकेट पर लगा दो, तो आप रिटर्न कीवर्ड ना भी लिखोगे तो काम बन जाएगा आपका। पहले भी बता चुका हूँ ये चीज, ठीक है। तो ये लॉजिक क्या कहता है कि एलिमेंट के अंदर जो जो वैल्यू आ रही है उनको ये टेस्ट करो, अगर वो पांच से बड़ी है तो तो यहाँ पर रिटर्न करो, अगर बड़ी नहीं है तो नहीं होगी। तो कौन कौन सी वैल्यू नहीं होगी, एक दो चार तीन, ठीक है, और पांच, क्योंकि पांच भी पांच से बड़ी नहीं है, बराबर है, तो ऐसी बस पांच एलिमेंट नहीं होंगे, बाकी सात से लेकर सत्तानवे तक सारे होंगे। और देख लीजिए ये चीज यहाँ पर दिखेगी आपको, साइज वाले वेरिएबल को कॉल करते हैं, ये देखिए सात से लेकर सत्तानवे तक सारे filter होकर आ चुके हैं। अब मैंने जैसे यहाँ पर एक लाइन लिखी थी कि filter के अंदर जो कंडीशन लिखते हो वो ट्रू होगी तभी न्यू एरे बनेगा, अगर वो ट्रू नहीं होती है तो वो नहीं बनेगा। तो यहाँ पे ये कंडीशन ट्रू हो रही है, ये वाली भी और ये वाली भी, तो हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे लॉजिक में थोड़ा सा फर्क कर दूं और मैं कह दूं कि यहाँ पर जो भी वैल्यू आ रही है वो हंड्रेड से अगर बड़ी है तो तो उसको रिटर्न करो, नहीं तो ना करो। तो अब मुझे बताओ क्या ये कंडीशन ट्रू होगी, क्योंकि यहाँ पे कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं है जो सौ से बड़ी हो, सौ से छोटी ही सब वैल्यू है, तो किसी भी हालत में ये कंडीशन ट्रू होगी नहीं। जब ये कंडीशन ट्रू होगी नहीं तो कोई वैल्यू रिटर्न होगी नहीं, और वैल्यू रिटर्न नहीं होगी तो ये साइज के अंदर एरे कोई बनेगा नहीं। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये लीजिए खाली एरे है, ठीक है, एम्प्टी एरे जिसको बोलते हैं। तो ये होता है filter प्रॉपर्टी या filter function. I hope आपको समझ में आया होगा। आज की वीडियो में आपने ForEach समझ लिया, map समझ लिया एंड filter function समझ लिया, जो कि सर अपने आप में ही बहुत ही यूज किए जाने वाले फंक्शन है। चाहे आप फ्रंट एंड को देख लो, चाहे आप बैक एंड को देख लो, ये बहुत ज्यादा यूज किए जाएंगे, तो इनको बहुत ध्यान से समझिएगा। ये वीडियो कैसी लगी आप लाइक करके बता सकते हो, अपना कोई भी ओपिनियन हो, कोई भी फीडबैक हो, कमेंट के अंदर शेयर करें, हम लोग आपको पढ़ते हैं और थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलती है अगर आप उसमें कुछ अच्छी बातें लिखते हैं। चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आने वाले interesting coding video and question notification आप लोग को मिलती रहेगी। जनाब आज की वीडियो में इतना ही था। Thanks friend, जय हिंद, जय भारत।